Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं बताऊंगी अंगरखा सूट। तो आप दो पेज है, ये फुल पेज है और जैसे कि पेपर हम पढ़ते हैं वैसे नहीं मोड़ेंगे, इसे सीधे में मोड़ेंगे, खड़े में। फिर इसको खड़े में मोड़ने के बाद फिर जिस तरफ बंद है देख सकते हो आप, लंबाई आप कितना भी कर सकते हो, जितनी आपको लेंथ चाहिए होती है अपने सूट से नाप लें। और चौड़ाई अगर आपका सोलह है, मतलब बत्तीस इंच आपकी चौड़ाई है, तो आप दस इंच सीने की चौड़ाई रखें। और कंधा तो आपको ढाई ढाई इंच का ही रखना है। और आगे का गला रखेंगे छः इंच और देख सकते हो आप। और ये बाजू का हम रखेंगे साढ़े पाँच इंच। बाजू के लिए साढ़े पाँच इंच लगाएंगे और ढाई इंच का ये हम गला छोड़ेंगे। तो इससे क्या होती है कि बहुत ही अच्छी फिटिंग आपकी उभर करके सामने आती है। और सात इंच हम बाजू के आर्म होल से सात इंच नीचे, यहाँ से दस है तो यहाँ से सात इंच नीचे ही लेंगे। और ये पाँच है, ये गले का छः है। अब इसे हम गहराई लगाएंगे। गहराई लगाने से पहले हम लेंगे लंबाई। अगर आपका पेपर है तो आप बारह इंच लगाइए, अगर आप सूट मतलब कपड़े भी बना रहे हो तो उसमें चौदह इंच लगाइए, क्योंकि अगर लेगी से या सलवार से थोड़ा सा भी कमर दिखता है तो वो अच्छा नहीं लगता है। अदरवाइज़ आजकल तो है कि मतलब कमर दिखना ही चाहिए, साइड में तो सिल ही नहीं रहा है, सिर्फ सीने के फिटिंग में सिल रहा है। तो ये सूट है और इस तरीके से हम गहराई लगाएंगे। इस गहराई को आप प्लेट से भी लगा सकते हो और इस गहराई को आप कटोरी से भी लगा सकते हो। अगर आपको गहराई लगाने में कोई दिक्कत होता है तो हमें कमेंट करके बताइए। अगली वीडियो में हम प्लेट और कटोरी से बना करके आपको दिखाएंगे। फिर इसके बाद हम कर लेंगे कटिंग। तो जैसे सीना है हमारा बत्तीस इंच, तो हम दस इंच उसकी चौड़ाई रखेंगे। अपने फिटिंग से हमें डेढ़ इंच दोनों साइड कपड़े ज़्यादा रखने होते हैं सूट के लिए, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा आपका वेट लूज़ हो तो आप फिट कर लो, या आपका वेट हैवी हो तो आप ढीला कर लो, इसलिए। और आपका गला छः इंच ही रहेगा। छः इंच का लगाने के बाद आप कटिंग कर लें। पीछे की गला को आप बढ़ा सकते हो सात इंच से आठ इंच तक आराम से। इसे पीछे वाले को हम बगल में रख लेंगे और फिर से हम इसको फोल्ड करेंगे। फोल्डिंग करने के बाद कंधे के बीचों बीच एक इंच से टू पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ से हम आठ इंच रख लेंगे। ये हमारा आठ इंच है। यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस आठ ही रहेगा और इस तरीके से हम गहराई लगाएंगे। ये इसलिए क्योंकि हमारे सी गले से थोड़ा सा नीचे ही अंगरखे का डिज़ाइन बनता है।
और आप जिस तरफ आपका हार्ड हो, ठीक है, लेफ़्ट साइड आप हार्ड साइड ही ये अंगरखे को बनाइए। सीधा भी पड़ता है बांधने में भी, हमेशा अपने लेफ़्ट साइड ही अंगरखे को स्केच करें और कटिंग करें। तो ये हो गया हमारा कटिंग। इस कटिंग के बाद आप देख सकते हो कि ये कैसा लग रहा है। तो आप इसमें हुक और डोरी का भी इस्तेमाल बखूबी आप कर सकते हो, मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगी। और कटिंग सारी आपको ऐसे ही करनी है। इसमें आप पाइपिंग बनाने के लिए भी कपड़े कटिंग करने हैं आपको, मतलब पेपर। हम पेपर जैसे हमने आपको आइडिया दिया इसमें सारी कटिंग, वैसे ही आपको कपड़े पर भी कटिंग करना है। तो हम दिखाते हैं आपको, ये हमें तिरछी पट्टी निकालनी है। तो चौड़ाई है हमारी तेरह इंच और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस ग्यारह इंच ही है। तो हम इसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से। फोल्डिंग करने के बाद सीधा हम कटिंग करेंगे, जैसे कि देख सकते हो त्रिकोण के आकार में है, बिल्कुल सेम त्रिकोण के आकार में रखेंगे और यहाँ पे हम डेढ़ डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे। गले पट्टी में आप डेढ़ इंच ही निशान लगाइए, बहुत ही आसानी से और बहुत ही खूबसूरत सा बन जाएगा। तो डेढ़ डेढ़ इंच पे हम चार पट्टी निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें पाइपिंग ज़्यादा बनानी है तो हम चार पट्टी निकालेंगे। इस तरीके से आप कितनी भी पट्टियों को निकाल सकते हो। अगर आप बहुत ज़्यादा पाइपिंग का इस्तेमाल कर रहे हो तो इससे बड़ा भी पेपर आप ले सकते हो। इसकी कटिंग कर लेंगे हम। कटिंग करने के बाद ये है हमारा सूट का कटिंग। अब ये देखिए, इसको ज्वाइंट करने का तरीका बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है जो लोग नए हैं उनके लिए। तो एक ही तरह जैसे ए हम बनाते हैं वैसे ही रखेंगे, इसको हम सिल लेंगे। सिलने के बाद इसे हम सीधा करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी पाइपिंग बनाने के लिए रेडी हो जाता है। इसके बाद हमें सीधी की तरफ रखना है और एक साइड से सिंपल कट करने हैं। तो उल्टे के साइड से हम सिलेंगे और सीधा का साइड हम नीचे रखेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही किनारे किनारे हमें सिल लेना है। बिल्कुल ऐसे ही आपको, अगर आप चाहें पेपर अगर कड़ा लग रहा हो तो उसे फोल्ड कर लीजिए। फोल्डिंग कर लेंगे तो आपको सिलने में और भी आसानी होगी। इसके बाद आप साइड साइड से पूरा नीचे तक सिल लें।
देखिए यहाँ से यहाँ तक पूरा हम सिल लेंगे। सिलाई कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे हमें फोल्ड करना है हाफ इंच। हाफ इंच हमारा सिलाई में गया और हाफ इंच हम फोल्ड करेंगे और जो हाफ इंच हमारा बचा हुआ है उसी का हम पाइपिंग बनाते हैं। इसी तरीके से आप ब्लाउज में, सूट में और देखिए इस तरीके से कोट में या फिर किसी भी लेडीज़ कपड़े में जहां आपको पाइपिंग की ज़रूरत होती है वैसे ही आप इसे बना सकते हो। बिल्कुल ऐसे ही आप हाफ इंच फोल्ड करके ही बनाना है आपको। ब्लाउज में भी आपको यही ट्रिक्स अपनाने हैं, कोई भी दूसरी नहीं। अगर आप सिलाई ज़्यादा कर दोगे तो फिनिशिंग बिल्कुल नहीं आएगा कपड़े में और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। आप देख सकते हो कि पेपर में भी मैं कोशिश करती हूँ कि मेरी सिलाई दिखे ही नहीं, और कपड़े में भी आप यही कोशिश करें कि सिलाई ना दिखे और अच्छे से सिलते जाइए। ज़्यादा हड़बड़ाइएगा नहीं, पेपर फट जाएगा और आपका सारा आइडिया रह जाएगा। तो प्लीज़ थोड़ा सा नॉर्मली सिले, ज़्यादा हड़बड़ाएं नहीं। तो नीचे का सिलना तो बहुत भी आसान होता है क्योंकि स्ट्रेट आपको लाइन स्ट्रेट बनाने में बहुत ही आसानी होती है कोई भी चीज़। तो गोल गले में या चारकोन गले में थोड़ा सा तो प्रॉब्लम होता ही है। इसे भी हम सीधा सिल लेंगे। इसके बाद दूसरे साइड वाला जो है यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है सिलाई, पाइपिंग बन गई है हमारी। दूसरे साइड वाला भी सेम ही हम ऐसे ही बना लेंगे। देखिए इसको भी हम सेम टू सेम ऐसे ही बना करके तैयार कर लेंगे, फिर इसमें हम ज्वाइंट करेंगे। देखिए उसको बनाने के बाद आप देख सकते हो ये रेड मार्क जो है वो एक इंच का है हमारा, तो हम निशान नहीं लगा रहे हैं। अगर आप मतलब आप लगा लीजिए, <laughs> ये नहीं है कि हम नहीं लगा रहे हैं तो आप भी मत लगाइए, क्योंकि वो एक इंच पे था तो हमने उसका इस्तेमाल किया कि हाँ ये एक इंच का है। तो इसे हम फोल्ड करेंगे यहाँ से भी और दूसरी साइड से भी फोल्ड करेंगे और एक बारी और फोल्डिंग करने के बाद यहाँ पे सिल लेंगे। आमतौर पे ये पेपर की बात हम बता रहे हैं, अगर आप कपड़े पे बना रहे हो तो उसे डोरी सिल करके उल्टा कर लीजिए, चाहे आप सुई से करें या फिर पिन से भी आप उल्टे कर सकते हो पाइपिंग को। पतली पतली पाइपिंग बनाइए और उसे उल्टे कर लीजिए। तो इसमें तो पेपर उल्टा होगा नहीं <laughs> तो इसलिए मैंने ये डोरी बना करके आपको आइडिया देने की कोशिश की हुई है। अब इसे हम सिलेंगे कहाँ, ये देखिए यहाँ पे जहाँ हम गहराई लगाए थे आठ इंच पे, इसे हम वहाँ सिलेंगे।
ये हो गया यहाँ पे सिलाई। इसके बाद हमें तीन जगह पर सिलना है। तो ये हम कमर की जगह पर सिलेंगे, जहाँ हमारा कमर का पड़ेगा फिटिंग। और ये जो हमने सात इंच कमर के लिए बनाया है नाभि की जगह पे, ये वहाँ पे लगाएँगे और ये हम चेस्ट पे लगाएँगे, चेस्ट पे लगाएँगे और नाभि पे एंड बैक पे, ठीक है। तो सात सात इंच का डिफरेंस आप रख सकते हो, क्योंकि लॉन्ग होगी कुर्ती ना, तो मैं कपड़े की बात कर रही हूँ कि सात इंच का डिस्टेंस रखिए। पेपर में तो सात इंच का डिस्टेंस आपका नीचे चला जाएगा, तो वो कपड़े की बात है। और सीखने के लिए आप इसी पे इसी तरीके से सीख सकते हो। तो इसको भी हम सिल लेंगे। और ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद हम डोरी दूसरी साइड का है तो हम इस साइड भी डोरी लगाएंगे। डोरी लगाने से पहले हम देखेंगे कि ये हमारा फिटिंग कहाँ तक जा रहा है। तो सत्रह इंच सोलह इंच अगर आप फिटिंग लगाना चाहते हो, सत्रह इंच सोलह इंच, तो वहाँ लगा लीजिए। कमर पे आपका पंद्रह इंच है तो वहाँ लगा लीजिए, और नीचे आपका सोलह इंच है तो वहाँ भी आप लगा लीजिए। उसके बाद आप इसे ज्वाइंट करें। फिटिंग का इसे देखिए, फिटिंग आपको दिखना चाहिए। फिटिंग, हाँ, यहाँ से फिटिंग होना है और यहाँ पे हमें लगाना है। तो इससे क्या होगा कि आपका डोरी का सिलाई वो अंदर चला जाएगा, दिखेगा नहीं। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो होती हैं तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना होता है इस पर। एंड ये सिल लें साइड साइड से और इसे बांध लेंगे हम। बांधने के बाद ये जहाँ तक सिलाई हुआ है यहाँ तक हम हुक का इस्तेमाल करेंगे कपड़े में। हुक का और हुक बंद करने वाले को बना करके हम कपड़े में इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। और ये डोरी आप रेडीमेड डोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, नथिंग मैटर, वो आप पे डिपेंड करता है। देन ये कंप्लीट होने के बाद अब हमें इस पर बैक भी लगाना है। तो बैक का पाइपिंग हमने बना करके रखा हुआ है। अब हम सिलेंगे इसका कंधा। कंधे सिलने की हमेशा से मैंने यही कहा है कि कंधे आप हाफ इंच ज़्यादा ही लेकर सिलें, क्योंकि अगर कंधा से फट जाता है या फिर आपकी सिलाई डिसमिस हो जाती है या खुल जाता है तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो आप दो से तीन बारी आप कंधे को ज़रूर सिलें। और पहनते समय भी कंधे पे थोड़ा वेट ज़्यादा पड़ता है, तो प्लीज़ दो से तीन सिलाई चलाइए, एक सिलाई तो कभी मत चलाइए।
अब हम लगाएंगे फिटिंग। कंधे सिलने के बाद हम फिटिंग लगा लेंगे। बाजू मैं इस वीडियो में नहीं लगा रही हूँ, बहुत ही लंबा बाजू मतलब वीडियो हो जा रहा है। तो बाजू बनाने के लिए हमने कई सारी बाजू आपको बताई है, रफेल बाजू, चुन्नट बाजू, फिर हाफ चुन्नट बाजू, बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी हिट करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लें ताकि मेरी सारी वीडियो आप तक जल्दी पहुंच जाए और आप वीडियो जल्दी से देख पाएँ। तो अगर फर्स्ट दिन से आप सिलाई सीखना चाहते हो, पीछे रह गए हो आप, तो सर्च करें सिलाई सीखने का पहला दिन आसान तरीका, वहाँ से आप मेरी वीडियो देख सकते हो। और एक एक दिन करके सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी। और नीचे मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी आप वीडियो को फॉलो कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप बताएंगे नहीं तो मैं फेस कैसे करूँगी कि मतलब हाँ ये प्रॉब्लम हो रहा है और ये चीज़ मुझे करना चाहिए, ये मैं गलत कर रही हूँ, ये सारी चीज़ें मुझे जाननी होगी कि मैं अपने वीडियो में मैं क्या नहीं दिखा पा रही हूँ, मुझे क्या नहीं समझा पा रही हूँ मैं अपने आगे वालों को। तो प्लीज़ मेरे सब्सक्राइबर, मेरे सारे परिवार, मेरे सब्सक्राइबर लोग, अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हमें कमेंट करें सिलाई से रिलेटिव, ओके। एनीवे मतलब कोई भी प्रॉब्लम, मतलब कुछ भी नहीं, मतलब सिलाई से अगर मेरी वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर सकते हो आप। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो पे। साइड वाला आपको चोप इसको कहते हैं, ओके। एक कमेंट आया था हमारी वीडियो में कि चोप होता क्या है, तो साइड का जो ये यहाँ पे जो कमर पे सिलते हैं उसे हम चार कोन में करके सिलते हैं, ठीक है। तो चार कोन कहने में थोड़ा सा अटपटा साउंड करता है, तो यहाँ पे चोप कहते हैं। अब आपकी तरफ पता नहीं क्या कहते हैं, तो ये क्या कहते हैं ये भी हमें कमेंट करके बताइएगा। और इसी तरीके से दूसरी तरफ का भी फोल्डिंग करके हम सिलेंगे। देन ये सिलाई कंप्लीट होने के बाद आपको नीचे का भी सिलना है। तो ये ही हमारा हो गया दूसरी तरफ का सिलाई कंप्लीट और हम दूसरे साइड आ गए हैं। ये हो गया कंप्लीट। और आप बताइए प्लीज़ सब्सक्राइबर्स बताएं मुझे कि आप लोगों को क्या सीखना है और कौन सी वीडियो हम बना करके डालें। थोड़ी सी मैं भी कंफ्यूज हो जाती हूँ, तो प्लीज़ अगर आप लोग क्लिक करके भेज देंगे कि आपको क्या सीखना है तो मैं बहुत ही रिलैक्स हो जाती हूँ कि हाँ आप लोगों को अभी ये सीखना है। क्योंकि यहाँ तक आते आते तो सारी चीज़ें लगभग मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रही हूँ, कुछ दिमाग से निकल जाता है, जैसे कि बहुत दिन हो गए हमें ये सारी चीज़ें करते हुए। तो प्लीज़ रिमेंबर कराएं, हमें भी याद कराएंगे। और नीचे का सिलना है बिल्कुल सेम।
यहाँ से भी। अब आपको बिल्कुल ऐसे ही सिलना है नीचे का। यहाँ से यहाँ तक सारी सिलाई कंप्लीट करें आप। इधर का भी ऐसे ही सिलना है और नीचे का भी ऐसे ही सिलना है। तो ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद इसको हम करेंगे फोल्डिंग। तो जो नए वीडियो देख रहे हैं तो जान जाए कि जब फाड़ नहीं रहे हम, इसे सीधा करने के लिए फोल्डिंग करना पड़ता है। और वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। एंड नेक्स्ट वीडियो और भी अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे हम। Please like share and subscribe my video. जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं अगर देख ले वीडियो तो मैं फेमस हो जाऊंगी यार। प्लीज़ थोड़ा सा तो रहम करो, प्लीज़ मेरा वीडियो देखो एंड शेयर करो। And thank you for watching my video. Bye bye friends.